V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण के रण में अब की बार कई दिग्गजों की साख दांव पर लगी हुई है, जहां चुनौती सपा के सामने भी है और बीजेपी के सामने भी। 10 सीटों के इस दंगल में सपा को 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में सिर्फ संभल और मैनपुरी सीट मिली थी, तो बीजेपी ने बाकी 8 सीटों पर कब्जा जमाया था। अब मुलायम सिंह के बाद हो रहे इस चुनाव में सपा के लिए डू और डाई का सबब है।
ये गढ़ नहीं, ये घर है और घर में इस बार लोगों ने मन बनाया, आम लोगों ने जिताने का फैसला लिया है। और तभी तो देखा आपने शक्ति कितनी, जिस बो-, जिस बूथ पर आज तक इतने लंबे इतिहास में कभी कोई नाराज नहीं हुआ, खिलाफ वोट नहीं डालता, वहां देखिए ADM, SP city, extra force, extra police, extra CCTV ये लगे, बताओ हमारे गांव में लगे हुए हैं।
सिलसिलेवार तरीके से सीटों पर देखें तो 10 में से 3 सीटों पर बड़ी परीक्षा है। बदायूं में आदित्य यादव, फिरोजाबाद में अक्षय यादव, तो मैनपुरी में डिंपल यादव का इम्तिहान है। वहीं संभल सरीखी सीट को सहेजना भी सपा के लिए साख का सवाल है। इनमें से कई सीटों पर बसपा ने भी सपा का गणित बिगाड़ने का दांव भी बखूबी चला है। वहीं इस चरण में महाराणा प्रताप से शुरू हुई महाभारत अब राम मंदिर के मुद्दे तक भी जा पहुंची है। इस मामले पर रामगोपाल यादव और सीएम योगी में वार पलटवार भी दिखा।
जब हारने लगते हैं लोग तो व्यक्तिगत टिप्पणियां ही करते हैं और बे मतलब बे बिल्कुल फिजूल की, जिसका यूजलेस कोई मतलब नहीं होता, जनता को भ्रमित करने के लिए। 400 पार का तो इसलिए देते हैं क्योंकि बीजेपी के कार्यकर्ता घुटनों के बल गिर पड़े, उन्हें कैसे खड़ा रखें, उनका कैसे मनोबल बनाए रखें, इसलिए दे रहे हैं। बेरोज यह चर्चा करते ही नहीं किसी पे। ये चर्चा करेंगे परिवारवाद, ये चर्चा करेंगे मंदिर, मुसलमान, हिंदू, फलां ढेका, न बेरोजगारी पे बात करेंगे, न अर्थव्यवस्था पे बात करेंगे, कुछ नहीं करते, किसी तरह की कोई चर्चा करते ही नहीं। आप देख रहे होंगे बेरोजगारी का आलम यह है कि अभी अच्छा दूसरे ये उत्तर प्रदेश में हालत ये हो गई है कि ये तो उत्तर प्रदेश हो, अभी नीट का पर्चा लीक हो गया, यहाँ हर पर्चा लीक होता है। कोई गवर्नमेंट नौकरी देनी ही नहीं चाहती है। लोगों का ऐसा कहना है कि सरकार ही पर्चा लीक करा देती है ताकि किसी को नौकरी न देनी पड़े।
ये लोग आज भी जो रामगोपाल यादव कह रहे हैं अयोध्या में श्री राम मंदिर के लिए इस सनातन आस्था के साथ खिलवाड़ है, कोटि कोटि राम भक्तों का अपमान है और जिन लोगों ने अपना पूरा जीवन राम मंदिर के लिए समर्पित किया है उन सब की आस्था पर कुठाराघात है। भारत का समाज इसको कतई स्वीकार नहीं कर सकता। कोई चिढ़ाने वाला है, ये केवल तुष्टीकरण की नीति पर चल करके अपने वोट बैंक को बचाए रखने की कवायद उनके द्वारा की जा रही है और इनकी वास्तविकता इस प्रकार के बयानों से साफ आ रही है।
इस दंगल में बीजेपी की उम्मीदें और उम्मीदवारों को देखें तो एटा, हाथरस, आगरा आदि में तो आसान डगर है। वहीं आंवला, बरेली और फतेहपुर सीकरी के संग्राम को फतेह करने में अंतरकला और अपनों की बगावत बड़ी चुनौती है। इन सीटों पर उम्मीदवारों की नाराजगी एक बड़ा मुद्दा है। हालाँकि मोदी योगी के चेहरे से ये चुनौती भी पार की जा सकती है।
देखिए, कमल का फूल बहुत बड़े बड़े अंतर से दोनों चरणों में खिल चुका है, तीसरे चरण में भी खिलने जा रहा है। यूपी की जनता ने, देश की जनता ने मन बना लिया है, तीसरी बार मोदी सरकार।
बहरहाल तीसरे चरण के रण में 10 सीटों के इस दंगल में किसी की कसौटी तो किसी के लिए चुनौती का सवाल है। 3 सीटों पर यादव परिवार की ही बड़ी परीक्षा है। ऐसे में सवाल यही है, क्या Akhilesh Yadav गढ़ और विरासत को बचा पाएंगे? क्या मुलायम सिंह की कमी को पूरा करने में सफल होंगे? वहीं बीजेपी के लिए सवाल यह है कि 8 सीटों पर वापसी के साथ साथ क्या यादव वोटरों को साध पाएगी बीजेपी? सवाल यह भी है कि बसपा किसका खेल बिगाड़ेगी?